हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक ठाक होंगे, बढ़िया होंगे और आपका शौक शिकार भी ठीक ठाक चल रहा होगा, बिल्कुल मेरी तरह। और यह भी उम्मीद करता हूं जो भी आपने शौक पाल रखे हैं वो बिल्कुल हष्टपुष्ट होंगे, तंदुरुस्त होंगे, बिल्कुल आपकी तरह। दोस्तों, किसी एक मेरे भाई ने जो है मुझे मैसेज करा है कि मैं अपनी मुर्गी को जो है सोलह अंडों पर बिठाऊँ सकता हूँ या नहीं बिठा सकता, सोलह अंडों पर मैं बिठा सकता हूँ क्या नहीं बिठा सकता। तो मैं बता दूँ आपको, उन भैया जी से बता देता बता देना चाहता हूँ मैं, मुर्गी जो है, मुर्गी का देखें वजूद कि मुर्गी जो है किस किस वजूद की है, उसका वजूद है भी या नहीं भी है। मान लो मुर्गी होती है अगर इस साइज़ की, जैसे कि ये काली मुर्गी आप देख पा रहे हैं, ये दोनों छोटे छोटे से, ये ये बिहारी नस्ल के से, यदि मुर्गी है इस तरीके की, ये तो अपने चार पाँच या छः अंडे दाब ले अपने नीचे, वही भतेरा है। और यदि मुर्गी है ठीक ठाक, जैसे कि ये वाली हो गई, ये क्रॉस में है, ठीक है, ये थोड़ी सी, और यदि जैसे कि ये ये बड़ी साइज़ की मुर्गी है और एक जो है ये वाली है, ये दोनों जो है बहुत बड़े साइज़ की है। ये ऐसी मुर्गी जो है चौदह सोलह अंडे जो है आराम से अपने अंदर जो है अपने परों में दाब के बैठ जाएंगी। ये क्योंकि बड़े इनका जो है साइज़ है, जो इनका जो बिसात है या उनका जो है ठीक ठाक है, ये अपने नीचे जो है आराम से सोलह अंडों को दबा लेंगी। उसका जो वजूद देखें मुर्गी का, ठीक है। और मैं बता दूं आपको अपनी जानकारी के लिए, अब से पहले जो मैं मुर्गी पालता था अपने घर में ऐसी शौकी शौकबाजी से, ऐसी अपने शौकियाना, तो पहले मैं जो वीडियो नहीं बनाता बनाता था, तो पहले मैं जो है वो एक्सपेरिमेंट करता था मैं क्रॉस ब्रीड का। मुझे जो है बस शौक था क्रॉस ब्रीड का, मैं के अपनी जो है क्रॉस ब्रीड में से कैसे कैसे बच्चे निकल सकते हैं। मुझे ख़ास नस्ल या असालियत की कोई मुझे मतलब नहीं था, मैं मुझे सिर्फ शौक था क्रॉस करवाने का। तो मैंने एक मुर्गी जो है क्रॉस में बनाई बनवाई थी, जैसे कि ये मुर्गी आप देख पा रहे हैं, ये प्योर देसी है, जैसे कि गाँव में पहले मिलती थी प्योर देसी। एक मैं आपको मुर्गा दिखाता हूँ प्योर देसी, जैसे कि ये वाला मुर्गा है काले रंग का, ये प्योर देसी है। इसमें वजन सिर्फ सवा डेढ़ किलो वजन होता है, इसमें जो सवा डेढ़ किलो वजन है इसमें सिर्फ, क्योंकि प्योर देसी है। और ऐसी ऐसे मुर्गा मुर्गा तो था देसी, मुर्ग, मतलब मुर्गी तो थी देसी, जैसे कि ये हो गई, इसे थोड़ी वजूद में ठीक ठाक थी, बड़ी थी, जैसे कि ये मुर्गी होगी, थोड़ी सी वजूद में ठीक ठाक थी। और जो है मैंने उस पर जो है मुर्गी को, देसी मुर्गी को जो है मैंने क्रॉस करवा दिया डबल एफ जी से। डबल एफ जी या रोड बॉलर जो होती हैं, ये मोटी थोड़ी मुर्गे जो हैं बड़े मोटे मोटे होते हैं ये, तो देसी मुर्गी होगी। और जो उस पर मुर्गा, जिस मुर्गे से मैंने क्रॉस करवाया था वो हो गया डबल एफ जी का। तो जो बच्चा जो निकला, जो उसके जो चूजे निकले और चूजों में जो बच्चे जो मादीन निकली, तो वो जो है अब शरीर में काफ़ी बड़ी मुर्गी थी ही तो देसी, क्योंकि उसकी माँ देसी थी, कुड़क होएगी, अंडे हैच करेगी। तो उस पर मैंने, आप यकीन मानो, मैंने उन्नीस अंडे भी जो है अपनी Murgi Ke Niche रख रखे हैं और अंडे जो है हैच कर, करवा रखे हैं। क्योंकि उस समय जो मैं मुर्गी पालती थी हमारे यहाँ पर, वो आबादी वाले क्षेत्र में, नाली मोरी पर, कूड़े कबाड़े में, वो कंकड़ पत्थर कीड़े मकोड़े वहीं से जो है गंदगी जगह से जो है वो खाती रहती थी। और अंडों में चमक या परों में चमक, शाइनिंग जैसे कि देख पा रहे हैं आप, और जो है वहीं से कीड़े मकोड़े खा के अपने प्रोटीन, कैल्शियम, मिनरल वगैरह वहीं से जो है ना हरे पत्ते घास वास खा के वो बिल्कुल फिट रहती थी मुर्गी।
तो उनमें जो है अंडों में जो है बच्चे, सभी बच्चों में जो है सभी अंडों में जो है बच्चे निकलते थे। जो हमारे अपने घर को केज होते हैं, सेटअप होते हैं, उनमें जो है दिक्कत आ जाती है। उनमें से जो है मान लो चौदह अंडे रख दिए हमने, उसमें से बच्चे निकले कुल आठ ही। तो नो फर्टाइल और नॉन फर्टाइल का जो खतरा होता है उसमें, जो हमारे अपने केजों में पाल रखे हैं, अपने घरों में सेटअप पे छत पर पाल रखी हैं। और जो आबादी वाले क्षेत्र में मुर्गी पलती हैं उनमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वो उनमें जो है कोई भी मल्टीविटामिन या कैल्शियम देने की कोई ज़रूरत नहीं होती। वो बाहर से जो है कंकड़ पत्थर, घास फूस और जो है कीड़े मकोड़े खाकर जो है वहीं से अपने मिनरल वगैरह पूरे करते रहती हैं और सभी ठीक ठाक होते हैं। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी, बढ़िया लगी होगी।